कैसे समझाती है हेरे मनसा से ठेवसे हापड मैं ुनके सुपरत करियाओ रे लेरा इक लोता छे साल का लड़का इस रेंग मी ठान रियाओ मनसा से तिबस हाप उड़ मैं उनके समरत गड़े आओ महराज वो बहुत ही महन पुरुस हैं आप उनसे अपनी गरीबी की बात बताओगे तो वो आपको 200 रुपे दे देंगे कैसे केने लगी पहली बात में हो दो सो रुपे दो सो रुपे मांग लियो जाके हो दो सो रुपे मांग लियो जाके जट पले में खालेंगे दयावान महा पुरस आदमी वो ना आग्यान टारेंगे हो दो पेरी और साज समेरी वें तीनों वक्त संभालेंगे अपने जैसा पूत समझ के वो तेरे लाल ने पालेंगे एरे ऐसी जगे नहीं मिलने की ऐसी जगह नहीं मिले देखी चाहे दुनिया मैं फिर आओ मन साथ बसे हापड़ मैं उसके सपर्द करे आओ मन साथ बसे हापड़ मैं उसके सपर्द करे आओ आपयाओं जे डिनां जे लोग। आपयाओं हो दो आपरी आपयाओं गवापयाओं जे लोग। जेल लोग। ये कहने लगी कि महराज इतने दान किये इतने पुन किये जगे जगे गउसाला खलुआई मंदिर बनवाए लेकिन आज ये कैसा समय देखने के लिए आ गया कहने लगी कि बड़ी मुश्किल से एक बेटा दिया रामने उसे भी अपने से दूर कर रहे हैं कैसे कहने लगी दूसे रामने कितने दिन महरोम रहूंगी हस के पास बुलाने को खुद माही पपन बुरी जगत मैं तोटा जिगर जलाने को धर गिर्वी सुत नेल्या पुंजी कुछ अपना काम चलाने को धर गिर्वी सुत नेल्या पुंजी कुछ अपना काम चलाने को एरे दोसो रुपे घाल पल ले मैं स्वापने वापिस घर आओ बनसा से एक बसे हापुड मैं उसके सुब्रद करी आओ बनसा से एक बसे हापुड मैं उसके सुब्रद करी आओ कि वापने बनसा से एक उमटे शसे हाप। यह यह बसे करी आओ कहने लगती है कि माराज आप इतने दानपुन किया करते थे लेकिन आप आपने अपने भाई के कहने से अपना सारा दानपुन करना बंद कर दिया इसलिए वो बगवान आज हमें ये दिन दिखा रहा है अगर आप फिर से उसी स्वर का नाम लेना सुरू कर दोगे तो हमारा टोटा भी दूर हो सकता है कैसे कहती है तीसरी वात में क्या लिखा सिर्किरिसन सच्चे का नाम हम हुआ सिर्किरिसन सच्चे का नाम हम हिर्दे बीच घुटा लेंगे आज तै पाच्चे धरमता जनकी हम दोनों कसम उठा लेंगे तोटा हटते ही नफा होया तो सुत्रे पेर छुडा लेंगे परमेश्वरिका लेके नाम है तोटा हटते ही नफा हुआ तो सुत्रे पेर छुडा लेंगे एरे परमेश्वरिका लेके नाम है तोट सबर की भरता हो मनसासे एक बसे आपड़ मैं उनके समरंद करीयों मनसासे एक बसे आपड़ मैं उनके समरंद करीयों आपड़िका अरों आपक मैं अर्मान आपरंद करीयों लेके में आपका लुड़ मैं आपका लुड़ बसे आपका लंगे क्याने लगती है कि महराज जो हमेशा धरम करते हैं उनके बेड़े वो इस वर पार लगाते हैं और जो अधरम करते हैं वो बीच मर्धा मजधार में डूब जाया करते हैं कैसे लिखा चोथी वात में क्या बताया क्या कहने कहलक मी चंद धरम करेतें सबके बेड़े पारे हुए जो धरम छोड़े अधरम करे वो डूब बीच मजधार गए दे कहले अंदर गज हरी का नाम पुकार गए जो भर सून दे रहे जल उपर वो पकड़ के अधर उभार गए ये मेरे रोम रोम में वास करो मेरे रोम रोम में वास करो मेरे हिर दे में हर हर हाँ अधर मनसा से एटि बस हापड मैं उनके जुम्रत करियाओ मनसा से एटि बस हापड मैं उनके जुम्रत करियाओ धन्यवाद धन्यवाद